तो कसकाई क्रेजी पबलेक आज हम बात करने वाले हैं आपको टूथपेश्ट यूज़ करना चीए या नीम यूज़ करना चीए नीम दातून या कोई भी जो पुराने दमाने में दातून और लोग यूज़ करते थे वो सरे दातून दातों की सफाई के लिए टूथपेश्ट और नीम का दातून दोनों ही तरीके बहुत सही है क्योंकि सब लोग यही करते हैं लेकिन कौन सा अधिक फाइदे मंद और बेनेफिशल है यह समझने की जरूरत है हमें तो चलिए थोड़ा सा समझते हैं तो पहले हम तो एक चैनल पुराना और एक नैच्रल दरीगा है दातों को सा रहा है नीमके और मसूडों की सफाई में बहुत सही होती है मतलब भाई मीम के दातून का इस्तमाल करने से दात और मसूरे स्वस्त रहते हैं और दातों की दुरगंद भी इससे कम हो जाती है यह लगता कड़वा है लेकिन भाई अच्छा है क्योंकि सच हमेशा कड़वा होता है तो चलो कुछ कंपैरिजन करते हैं दूरों के बीच में तूथपेश्ट कंविनेंट और इजी तो यूज है लेकिन इसमें केमिकल होते हैं जो कुछ लोगों के लिए हार्श हो सकते हैं और उनको कुछ तकलीफ हो सकती है सबको नहीं मतलब बहुत ही कम लोगों को होती है मीम का दातून एक नाच्चरल और इको फ्रेंडली जादा होता है तूथपेश्ट के रेगुलर यूज से दातों की सफाई अच्छे से होती है लेकिन लांग टम एक्सपोजर से कुछ साइड इफेक्स भी हो सकते हैं अरे भाई आखिर में वह केमिकल है कुछ हो सकता है नीम के दातून के इस्तिमाल से औरल हेल्ट इंप्रू पर दात की सफाई के लिए किस तरह का तरीका आपको कमफर्टेबल और एफेक्टिल लगता है यह एक बहुत ही पर्सनल प्रेफरेंस है कुछ लोगों को टूथपेश्ट का इस्तिमाल करना अच्छा लगता है जबकि ट्रेडिशनल लोग होते हैं उनको नीम के दातून या और रेगुलर इस्तिमाल करें तो क्रेजी अबलेग अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो बड़ा क्रेजी को सब्स्राइब करो और भाई रोज ब्रस कर भाई कभी-गभी ब्रस नहीं करते हैं और खाना आई से खाजाते हैं अपने को लगता है किसी को मालू बना रोग बना रोग बना रोग बना क्रेजी इजी